नमस्कार। न्यूज़ क्लिक में आपका एक बार फिर से स्वागत है। आप देख रहे हैं हमारा बहुत ही खास कार्यक्रम, itihas ke panne मेरी नज़र से। इतिहास क्या है और क्या नहीं है, इस बारे में लोगों के अलग-अलग विचार हैं। पिछले नौ वर्षों से स्वतंत्र भारत में पहले से कहीं अधिक इतिहास का उपयोग पॉलिटिकल टेरेन में एक हथियार के रूप में किया जा रहा है, विशेषकर चुनावों के दौरान। आज हम संसद के विशेष सत्र के बारे में बात करेंगे, क्योंकि यह इस समय के इतिहास का एक बड़ा अध्याय बन जाएगा। पहली बार केंद्र सरकार ने ऐसी इवेंट्स की प्लान बनाई और उन्हें एग्जीक्यूट भी किया जो अतीत और भविष्य के बीच का ट्रांजिशन पॉइंट आगे चल के माना जाएगा। 31 अगस्त को बिना किसी पूर्व सूचना के या विपक्षी दलों के साथ चर्चा किए सरकार ने ड्रामेटिकली घोषणा की थी। 18 से 22 सितंबर तक पाँच दिन लंबा संसद का विशेष सत्र बुलाया गया है। एजेंडा क्या होगा, इसकी कोई जानकारी तत्काल नहीं दी गई थी। मुझे ये दोहराने की ज़रूरत नहीं है कि इससे कैसे कई अटकलें लगाई गईं। भविष्य के इतिहासकार इस फाइव डे पीरियड को उस समय के रूप में ट्रीट करेंगे जब भारत की संसद एक कॉलोनियल एरा की इमारत से एक ऐसी बिल्डिंग में शिफ्ट हुई जिसका निर्माण उसकी अपनी चुनी हुई सरकार ने किया था। लेकिन अंततः इस सेशन को एक एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी प्रोग्राम की तरह प्रस्तुत की, किया गया या फिर कोरियोग्राफ किया गया। ये संसद के लोकेशन का सामान्य परिवर्तन नहीं था। इसके बजाय संसद के स्थान या प्रेमाइसेस में बदलाव को सरकार ने एक ऐसे युग की तरफ ट्रांजिशन के रूप में प्रस्तुत किया जहाँ भारत हर तरह से परिपूर्ण है। ये अलग बात है कि ये सरकार केवल बाहरी दिखावा पर ध्यान केंद्रित करती है, ना कि अंदर क्या है उस पर। दो दिन 18 और 19 सितंबर को सभी प्लान्ड इवेंट्स प्रधानमंत्री नरेंद्र modi पर केंद्रित थे। ऐसा लग रहा था जैसे modi जी इस नाटक के असली नायक थे। आर्टिकल 79 भारतीय संविधान के भाग पाँच का अध्याय दो है। इसमें लिखा है, संघ के लिए एक संसद होगी जो राष्ट्रपति और दो सदनों से मिलकर बनेगी, जिसके नाम राज्यसभा और लोकसभा होंगे।
इस अनुच्छेद पर 3 जनवरी 1949 को संविधान सभा कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली में बहस हुई थी और बिना किसी संशोधन के पारित किया गया था। एमएल कौल और एसएल शकदर जिनकी किताब practice and procedure of parliament को सबसे अथॉरिटेटिव माना जाता है, उस किताब में लिखा है, on the one hand president is the head of the executive and on the other she or he is a constituent part of parliament. लेकिन राष्ट्रपति द्रौपदी मुर्मू दोनों दिन उपस्थित नहीं रहीं। इतना ही नहीं, 10 दिसंबर 2020 को जब नए संसद भवन का शिलान्यास किया गया था तो modi जी ही समारोह के मुख्य किरदार थे। पूर्व राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद को इस समारोह से दूर रखा गया था। इसी साल 28 मई को जब नए संसद भवन का औपचारिक उद्घाटन किया गया तो राष्ट्रपति मुर्मू नहीं बल्कि modi जी ने किया। नए संसद भवन से जुड़ी ये तीन फंक्शंस, राष्ट्रपति की अनुपस्थिति और modi जी की उपस्थिति, एग्जीक्यूटिव द्वारा लेजिस्लेचर पर स्थापित किए गए टोटल हेजेमनी पर प्रकाश डालता है। फ्यूचर हिस्टोरियंस, विशेषकर भारत के लोकतंत्र की कहानी लिखने वाले, इस चैप्टर का उल्लेख अवश्य करेंगे। वे रिकॉर्ड करेंगे कि यह वह क्षण था जब लोकतंत्र बहुत कमजोर हो गया था। मैं इस कंटेम्प्ररी डेवलपमेंट के बारे में बात कर रहा हूं क्योंकि ये भविष्य में इस युग का इतिहास होगा। दो दिनों के अंदर प्रधानमंत्री modi ने चार भाषण दिए, एक 18 सितंबर को और अगले दिन तीन। इन दो दिनों के भीतर modi जी ने करीब चार घंटे भाषण देने में बिताए। विशेष सत्र जो था। 18 सितंबर को उनका भाषण पुराने संसद भवन में लोकसभा में था। उस भवन का नाम फिर से बिना किसी से परामर्श किए modi जी ने संविधान सभा रख दिया है। अगले दिन उनका भाषण पुरानी इमारत के सेंट्रल हॉल में था और उसके बाद एक-एक भाषण लोकसभा और राज्यसभा में नए संसद भवन में। सेंट्रल हॉल में पीएम ने दोनों सदनों के सदस्यों को एड्रेस किया। इस ऐतिहासिक स्थल से ये संभवतः कई वर्षों तक आखिरी भाषण होगा। अधिक उचित होता यदि राष्ट्रपति मुर्मू यहाँ से सदस्यों को संबोधित करती और फिर modi जी की तरह एमपीज के प्रोसेशन को लीड करते हुए नए संसद भवन चले जाती। जिन कक्षों से प्रधानमंत्री modi ने दोनों दिन भाषण दिए, उनका इतिहास 1927 तक जाता है, जब ये बिल्डिंग की इनॉग्रेशन की गई थी। इमारत ने कॉलोनियल काल के दौरान दो दशकों का इतिहास देखा और उसके बाद साढ़े सात दशक बीत गए हैं। modi ने सेंट्रल हॉल से दिए गए अब तक के सबसे प्रसिद्ध भाषणों में से एक का उल्लेख किया। जवाहरलाल नेहरू द्वारा 14-15 अगस्त मध्य रात्रि 1947 वो भाषण के बारे में दुनिया के सबसे बेहतरीन और सेंसिटिव पॉलिटिकल स्पीचेस में से एक था। पीएम modi ने कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली से अब तक भारतीय संसद की 75 साल की यात्रा पर 18 सितंबर को लोकसभा में चर्चा शुरू करने का फैसला किया। ये एक ऐतिहासिक अवसर था और यदि उनमें क्षमता होती तो वो यादगार भाषण देते, लेकिन ऐसा नहीं हुआ। उनकी भाषा में राजनीतिक सेलेक्टिविटी और बहुत ही सतही थी। अक्सर कहा जाता है कि एक आत्मविश्वासी और विनम्र नेता वह है जो अपने भाषणों में फर्स्ट पर्सन प्रोनाउंस का उपयोग सिंगुलर में बहुत कम करते हैं। माना जाता है ऐसे नेता आत्ममुग्ध नहीं होते और दूसरों की भावनाओं के बारे में बहुत संवेदनशील होते हैं। विशेष सत्र के पहले दिन प्रधानमंत्री के संबोधन में मैं शब्द का प्रयोग 29 बार हुआ। मेरा ये या मेरे जैसे डेरिवेटिव्स की अलग गिनती है। मेरे देशवासियों, मेरे देश के लोगों, मैं फिर एक बार जैसे फ्रेजेस का बहुत इस्तेमाल किया गया। कुछ जगह तो ये इनएस्केपेबल था, परंतु ज्यादातर जगह अवॉइड किया जा सकता था। मैं के जगह हम शब्द का इस्तेमाल आसानी से किया जा सकता था। हिंदुस्तान के लोकतंत्र के बारे में खोखले शब्दों का इस्तेमाल बहुत हुआ modi जी के भाषणों में। कहा, ये भारत के लोकतंत्र की स्वर्णिम यात्रा का एक महत्वपूर्ण अध्याय है। फिर आगे कहा उन्होंने, भारत की रंगों में लोकतंत्र का सामर्थ्य कैसे है, इसका परिचित कराने का काम इसी इमारत से होता रहेगा। अमृत काल की प्रथम प्रभा का प्रकाश राष्ट्र में एक नया विश्वास, नया आत्मविश्वास, नई उमंग, नए सपने, नए संकल्प। क्या नया है भारत में लोकतंत्र को नॉन पार्टिसिपेटिव बनाना?
चंद्रयान मिशन की तारीफ करते हुए भारत में विज्ञान के विकास की बात की, परंतु ये वही प्रधानमंत्री हैं जिन्होंने कोविड काल में समाज में साइंटिफिक टेम्पर को बढ़ाने के अलावा कुछ और किया, ऑब्स्कुरेंटिज्म फैलाने में बहुत योगदान दिया। अपने भाषण में modi जी बोले, जी ट्वेंटी की सफलता 140 करोड़ देशवासियों की है, ये भारत की सफलता है, किसी व्यक्ति की सफलता नहीं है। modi जी ने ये सब कहा, किसी दल की सफलता नहीं है, ये भी ऐड किया। लेकिन फोटो सिर्फ उनके लगे। modi जी के अनुसार भारत विश्वगुरु तो पहले ही बन गया है और अब विश्व मित्र भी। नाम भारत का लिया, परंतु मतलब अपने आप को शायद किया। फिर अपनी जिंदगी की नई माइथोलॉजी को प्रमोट किया। भारत के लोकतंत्र के प्रति श्रद्धा का प्रतिबिंब है कि रेलवे प्लेटफॉर्म पर गुजारा करने वाला एक गरीब परिवार का बच्चा parliament पहुंच गया। हमने ये बात पहले तो कभी नहीं सुनी थी कि रेलवे प्लेटफॉर्म में modi जी की का परिवार रहता था। दस साल सत्ता में रहने के बाद अगर प्रधानमंत्री अभी भी अपनी बैक स्टोरी की बात करते रहते हैं, इसका मतलब है कि फ्रंट स्टोरी कुछ खास नहीं है। बोले तो बहुत कुछ modi जी, परंतु शायद हिस्टोरिक वैल्यू का कुछ नहीं कहा। एक बात और, modi जी ने पुराने संसद भवन के सेंट्रल हॉल में सितंबर 19 को भाषण दिया। कुछ विकिपीडिया जैसे फिगर्स ड्रॉप किए। कितने राष्ट्र अध्यक्षों ने हमारे सांसदों को एड्रेस किया, भारत के राष्ट्रपतियों ने कितनी बार यहां आकर एड्रेस किया मेंबर्स को। उन्होंने जॉइंट सेशन की भी बात की, स्पेशली जब कोई इंपॉर्टेंट कानून पास करवानी थी उस वक्त के सरकार को। ये तभी स्थिति उत्पन्न होती थी जब एक हाउस में बिल पास नहीं होती थी। उन परिस्थितियों की बात की उन्होंने। इसी कॉन्टेक्स्ट में उन्होंने ये भी कहा, सुनिए उनकी बातें। इस sansad में मुस्लिम बहन बेटियों को न्याय की जो प्रतीक्षा थी, शाहबानो केस के कारण गाड़ी कुछ उल्टी पटरी पर चली गई थी। इसी सदन ने हमारी उस गलतियों को ठीक किया और तीन तलाक के विरुद्ध कानून हम सब ने मिलकर पारित किया।
क्या ये सही था कहना? जॉइंट सेशन में तो ट्रिपल तलाक का मुद्दा नहीं पास हुआ था। ये तो इवेंचुअली जाके लोकसभा में अलग हुआ और राज्यसभा में अलग पास हुआ। तो जॉइंट सेशन के कॉन्टेक्स्ट में बात करते करते ट्रिपल तलाक कानून की बात क्यों? क्या ये राजनीति को प्रमोट कर रहे थे अपनी? सोचिएगा जरूर। प्रधानमंत्री modi के भाषणों पर बहुत कुछ और बोल सकता हूं, लेकिन बेहतर होगा अगर आप खुद पढ़ लें। अगर करेंगे तो इतना जरूर समझ जाएंगे कि मैं सब्जेक्टिव नहीं हूं। सेल्फ प्रोजेक्शन तो भरपूर किया, लेकिन अपॉर्चुनिटी वेस्ट कर दी प्रधानमंत्री ने। नमस्कार।